काफी दिनों से स्टूडन्ट क्वेरी पूछ रहे हैं जब से यह एक्जाम कैंसल हुई है कि नॉम्बर एक्जाम की प्रेपरेशन की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए और उस पे मुझे काफी लोगों ने बूला है कि एक विडियो बना दीजिए में अभी स्टूडन्ट के सामने जो क्वेश्चन आ रहा है कि मैं एक गुप अपेर करूं तोनों गुप अपेर करूं या सेकंड गुप करूं फर्स्ट गुप करूं तो यहां पर मैं अपने विचार बताना चाहता हूं कि अगर आपके पास टाहिम है अगर आपको अफिस से लीव मिल चुकी है और आपको नौंबर तक आफिस नहीं जाना है तो उस केस में आप दोनों गुप की तयारी कर सकते हैं क्योंकि अभी आपके पास लगबग चार मैने हैं और चार मैने में आप दोनों गुप बहुत अच्छे से कर सकते हैं अगर आपके एक गुप की तया अब आपका डेडलाइन कैसे सेट करना है आपको कोशिश करें कि 15 या 20 अगस्त तक 15-20 अगस्त तक आपका जो भी सेकंड ग्रूप या फर्स्ट ग्रूप बचा हुआ है वो आप कम्प्लीट कर लें अगर आप फर्स्ट टाइमर है नॉम्बर एक्जाम के लिए आपके लिए में वही डेडलाइन देता हूँ कि 15-20 अगस्त तक कोशिश करके ग्रूप औन ग्रूप टू की पढ़ाई कम्प्लीट कर लो ठीक है उसके लिए आपको चाहिए तो आप वीडियो लेक्चर से पढ़ाई करो सिल्फ स्टड़ी करो जैसे भी करो यह मैं आपके उपर चोईस छोड़ता हूँ जहां पर आपको लगे कि बहुत डिफिकल्ट है तो आप टीचर की मदद ले सकते हैं कोई उसमें हर्ज नहीं है तो आप वीडियो लेंगे तो आपको कुछ ना कुछ बेनेफिट जरूर मिलता है उसका लेकिन फिलाल में उसकी प्रमोशन नहीं करने के लिए यह लिक्चर दे रहा हूँ अब आपको कितने घंटे पढ़ने हैं रोज तो मैं तो आपको कहूंग 12 to 15 hours per day की पढ़ाई कर सकते हैं क्या है पॉसिबल है कि आप एक दिन में 14-15 hours पढ़ सकते हैं बिल्कुल पॉसिबल है 5 to 6 hours sleeping time और घंटा दो घंटा बाकी activities के लिए हैं उसके अलाव बाकी time आप पढ़ने के लिए डिवोट कर सकते हैं एक दिन में मुझे कितने subject पढ़ने च के साथ कम्माइन करो एफर के साथ audit ले लो कॉस्टिंग के साथ में भी IDT ले लो SFM के साथ law ले लो इस तरह से तवड़ा अपका क्या है मोनोटोनस नहीं होगा पढ़ाई क्योंकि कई बार एकी सबजेट को हम पूरे दिन 14-15 गंटा पढ़ते हैं तो मोनोटोनस हो सकता है इ तो मुझे आज ये पोर्शन कंप्लिट करना है और करना है मुझे आज इंडियस110,115 और 116 कंप्लिट करना है तो तो फिर आज मुझे उसे करना है फिर चाहए मुझे चौ़दा घंटे लगे फिर या 16 आवर्स लगें और जितना हो सके इस अगले चार मेने के दौरान आप अपने मोबाइल फोन से दूर रहें ठीक है बंद कर दो उसको बले कुछ नहीं होगा दुनिया चेंज नहीं हो जाए कि तुम्हारे मोबाइल फोन बंद करने से बंद नहीं कर सकते तो उसको silent non vibrating mode पे रख दो और हो सके तो दिन में बस एक दो बार इसको देखना है minute to minute नहीं देखना है यह अगर आप अपना willpower इतना बढ़ा सकते हैं कि हाँ मैं सिर्फ concentrate करूँगा पढ़ाई करने में तो आप निसंदे आप नौमर एक्जाम दे सकते हैं बोलो सच बोल रहा हो कि नहीं येस ठीक है कौन कौन से study मटल पढ़ने है एक तो ICI का मटल पढ़ना है जो भी पिछले दो तिन एक्जाम में suggested answer आए है अगर जो अभी भी आपके syllabus में relevance रखते हैं उनको पढ़ना है जो भी notes आप पढ़ाई करते हैं उससे पढ़ाई करनी है उनको बार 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 revise करना है दुनिया भर की books जमा करके नहीं बैठ जानी है कि चलो मैंने इसका उसका notes भी ले लिया और आपके वजन से ज्यादा आपकी books की वजन हो गई आपकी height से ज्यादा आपकी books की height हो गई ऐसा जमा करके आपको कोई फैदा नहीं है एक time table बनाना है उसको follow करना है एक deadline set करनी है concentrate करना है जितने भी distracting factors उनको उनसे दूर रहना है जो friends आपको disrupt करते हैं उनको block करना है और अपनी health का ध्यान रखना है you should have some hours of sleep also okay again person to person the sleep cycle can vary but maybe five to six hours are enough to have a healthy life so wish you all the best and आपका result मुझे बताना और एक काम और करना youtube channel subscribe करना as foundation तो मैं रोज कुछ न कुछ वीडियो बना कर आपको दूँगा maybe it will help you पता नि कौन सा मेरा वीडियो इसकी help हो जाए और इसकी life में क्या change ले आए that is possible please subscribe to my youtube channel thank you very much all the best आपको राए प्राग झाए कर दो आपको ऑ़के ले टो आपको ओको पिडियोगन एक ले खाए